सिर्फ रुचि रुचि रुचि, अंतर से रुचि की कमी है बस, कि मैं परिपूर्ण चैतन्यमयी अविनाशी सत्ता हूँ। जिन भगवान की वाणी में जो आया है, जिन भगवान के वचनों में जो आया है, बस वो ही परम सत्य है। जिन भगवान की वाणी में जो झलक रहा है, जिन भगवान के वचनों में जो आ रहा है, वह अतीन्द्रिय आत्मा ही मेरा स्वरूप है। जिन भगवान के द्वारा कहा हुआ परम स्वरूप ही मेरा रूप है। मैं अतीन्द्रिय शुद्ध चेतन स्वरूप भगवान आत्मा हूँ। शुद्ध आत्म स्वभाव मेरी शाश्वत सत्ता है। मेरा केवल ज्ञानमयी अनंत चतुष्टय में मेरा शुद्ध स्वभाव है। रुचि रुचि रुचि, अंतर से रुचि लगे, अंतर आत्मा से रुचि लगे, अंतर हृदय से रुचि लगे कि भैया क्या क्या कह रहा है जिनेन्द्र भगवान, सर्वज्ञ देव की वाणी में क्या आ रहा है, सर्व सर्वज्ञ देव के वचनों में क्या आ रहा है, जिनेन्द्र भगवान किस सत्य का, किस किस सत्य को, किस उपदेश को लेके इतनी गंभीरता से जीव को कह रहे हैं, क्या भैया क्या कह रहे हैं जिनेन्द्र भगवान, क्या बता रहे हैं जिनेन्द्र भगवान, क्या समझा रहे हैं जिनेन्द्र भगवान। जिनेन्द्र भगवान कितनी गहराई से बोल रहे हैं कि भगवान की जिन उक्त वाणी हृदय चेतनत्व, कि जो वस्तु स्वरूप है उसका हृदय में, अपने अंतर में, अपनी चेतना में एक बार सहकार तो करके देखो। भाई क्या है वस्तु स्वरूप, क्या है वस्तु स्वरूप? भाई वस्तु स्वरूप ये है कि जगत का जितना भी त्रिकालवर्ती परिणमन है, वे सारा त्रिकालवर्ती परिणमन सब अपने कर्म कर्म क्रम कर, कर्म की प्रकृत अवस्थाओं के अनुसार सब क्रमबद्ध रील के अनुसार चल रहा है। जिस समय जैसा जो हो रहा है वह अपनी योग्यता से हो रहा है। संयोग, वियोग, इष्ट, अनिष्ट, जो कुछ भी घट रहा है, जो कुछ भी पर्याय परिणमन चल रहा है, जो भी पर्याय परिणमन की स्थिति घट रही है, जो भी पर्याय परिणमन का भाव घट रहा है, वह सब अपने समय से चल रहा है और अपने समय में चल रहा है। फिर मैं उन सब पर पर्याय से, मैं उन सब पर्याय परिणमन से बिल्कुल भिन्न चैतन्यमयी परमात्मा हूँ, शुद्ध चैतन्यमय आत्मा हूँ। ये विशेष क्या इसमें? ये बात जानते तो हैं, ये बात अपन समझते तो हैं कि भैया मैं त्रिकालदर्शी निराकार चैतन्यमय भगवान आत्मा हूँ, ये ऐसा अपन निर्णय तो करते हैं, ऐसी इस इन सब बातों का अपन जानते तो हैं, इन सब बातों का अपन चिंतन तो करते हैं कि भैया आत्मा हूँ मैं, शुद्धात्मा हूँ मैं, परमात्मा हूँ मैं, भगवान आत्मा हूँ मैं, इन सब विषयों को अपन कहते तो हैं, दोहराते तो हैं, लेकिन इन सब विषयों को हृदय में स्वीकारता में स्थान नहीं देते।
फिर फिर अपनी हृदय की स्वीकारता में स्थान तो निमित्तों का ही है। निमित्तों से ऐसा हो रहा है, बाहर के संयोगों से ऐसा हो रहा है, बाहर के संयोगों में ऐसा हो रहा है, तो बस वहाँ अपन ने स्वीकारता पर को दी, अपन ने स्वीकारता निमित्तों को दी, आपने आप अपन ने स्वीकारता अपन ने महत्व पर निमित्तों को दिया, पर्यायों को परिणमन को महत्व दिया, और जहाँ पर्याय परिणमन को अपन ने महत्व दिया वहाँ जिन भगवान के वचनों का सहकार टूट जाता है। और जिन भगवान के वचनों का सहकार टूट जाता है तो मन नाना प्रकार की पर्यायों के चिंतन में, परिणमन के चिंतन में, ये मिथ्या माया निदान आदि इन शल्यों के चिंतन में उलझ जाता है। बस ऐसा होगा, ऐसा होगा, ऐसा होगा, ऐसा कर लेंगे, ऐसा क्यों नहीं हो रहा, हमारे वजह से ऐसा हो रहा, हमारे कारण ऐसा नहीं हो रहा, या इसके कारण ऐसा हो रहा। नाना प्रकार के इतने द्वंद्वों में उलझा उलझ जाता है, इतने द्वंद्व में उलझ जाता है कि वो कहता भैया हमें तो भगवान के वचन छू ही नहीं रहे, हमें तो भगवान की वाणी हृदय में आनंद रूप उत्पन्न ही नहीं हो रही, हमें तो भगवान के वचनों में रुझान ही नहीं आ रहा, हम हमारा हमारा तो अंत, अंतरोन्मुख दशा ही नहीं बन रही, हमें तो खिंचाव ही नहीं हो रहा। कहाँ से होगा, क्यों होगा? क्योंकि आप जिन भगवान के वचनों को, जिन भगवान की वाणी को आप स्वीकार कहाँ कर रहे हैं, आप उस उन वचनों को ले कहाँ रहे हैं? जिन भगवान के वचनों को लेने के लिए आपको संयोगात्मक जो स्थिति घट रही है उस स्थिति से बिल्कुल सॉफ्ट रहना है, बिल्कुल बिल्कुल सहज रहना है। अर्थात वह स्थिति आपके स्वीकारता में आपकी मानसिकता का कारण ना बने कि हम ऐसे हैं। आप अपनी यदि आप अपना कोई दोष स्वीकार कर लोगे ना तो आप उस दोष से खुद ही दब दब जाओ। मान लो आप ये स्वीकार कर लो भैया हमें अनुभव हो ही नहीं रहा, या हमें खिंचाव होता ही नहीं है, या फिर हमें श्रद्धा है ही नहीं, या फिर हमें अहंकार है, या फिर हमें कर्तव्य है। यदि आप ऐसा कुछ स्वीकार कर लोगे ना तो, तो आप उस चीज़ को स्वीकार करोगे और बार बार आप उस चीज़ का पोषण करोगे तो आप पक्का उस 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 जैसे कहते हैं ना, आप कोरोना कोरोना भजोगे, दिन भर कोरोना कोरोना भजोगे तो पक्का आपको तो होगा ही, चाहे आप घर के अंदर चार दीवार में बैठे हो। क्यों? क्योंकि आपका दिमाग आपका कोरोना है भगवान, आपकी सोच आपकी कोरोना है। ये एक एग्जाम्पल। तो भैया अब आपको यहाँ जिनेन्द्र भगवान के वचनों में, जिन भगवान की वाणी में, यहाँ जिन भगवान निर्दोष, बिल्कुल निराकार, बिल्कुल सहज बरतती हुई चेतना, जिसे किसी के अवलंबन का, किसी के सहयोग का, किसी की यानी कि पराधीनता का किसको कोई अवलंबन नहीं है, जिसे किसी की पराधीनता का कोई अवलंबन नहीं है, ऐसे शाश्वत चिदानंद चेतन स्वरूप को यहाँ जिनेन्द्र देव कह रहा है, ऐसे आनंद घन स्वरूप को यहाँ जिनेन्द्र परमात्मा कह रहा है, ऐसे शुद्ध चेतन घन स्वरूप को यहाँ जिनेन्द्र परमात्मा कह रहा है कि तू ऐसा शुद्ध है, तू ऐसा सिद्ध है, तू ऐसा मुक्त है, तू ऐसा आनंदमय है, तू ऐसा केवल ज्ञान में प्रकाशित शुद्ध सत्ता है, चेतनमय सत्ता है।
ऐसा जिनेन्द्र देव कह रहे हैं, ऐसा सर्व परमात्मा कह रहे हैं। अब भगवान बता, सर्व सर्व भगवान देव, सर्वज्ञ परमात्मा यहाँ कह रहे हैं जिन उक्त वाणी हृदय चेतनत्व, कि तुम मेरे वचनों का, उनके वचनों, वचन मतलब जिन, जिनेन्द्र भगवान की वाणी का मतलब, जिनेन्द्र भगवान की वाणी का अर्थ है कि तुम वस्तु को यथार्थ रूप से, वस्तु की व्यवस्था को उसके यथार्थ रूप से तो ग्रहण करो। वस्तु की व्यवस्था को तो यदि तुम वस्तु व्यवस्था को यदि मोक्ष मार्ग को ग्रहण करने की बात कर रहे हो, तत्वार्थ की साधना की यदि तुम बात कर रहे हो, तुम तो तुम यथार्थ वस्तु को यथार्थ वस्तु की व्यवस्था से तो ग्रहण करो। यथार्थ वस्तु, वस्तु की व्यवस्था से मतलब भाई क्या है यथार्थ वस्तु की व्यवस्था? अरे यथार्थ वस्तु की व्यवस्था है अपना जो त्रिकालदर्शी चेतनमय स्वभाव है, अपना जो सूक्ष्म अतीन्द्रिय स्वभाव है, अपना जो अनंत चतुष्टय में परमात्मा स्वरूप है, वह, वह चेतनमय स्वरूप वह ज्ञातादिष्टा स्वभाव वाला है, वह ज्ञातादिष्टा स्वभाव वाला है और उसका अपने ज्ञातादिष्टा स्वभाव का किसी भी झलकते हुए परज्ञेय से कोई संबंध नहीं है, किसी भी पर्याय स्थिति से कोई संबंध नहीं है। मेरे आनंद का, मेरे आनंद का ये भाषा वर्णना से भी कोई संबंध नहीं है, इन शब्दों से भी कोई संबंध नहीं है। फिर मेरे आनंद का संबंध मेरी अनंत चतुष्टय में अपनी अतीन्द्रिय सत्ता से है, अपने सूक्ष्म स्वभाव से है। अब हम इतना लंबा गाथा का कितने पहले भी कितना उदाहरण दे चुके हैं, हम कितने बार ये बात बता चुके हैं। हम इतना लंबा गाथा का जो विस्तार कर रहे हैं, इतना लंबा हम गाथा को जो मत के बता रहे हैं, उसको विस्तार करके बता रहे हैं, इसकी आवश्यकता नहीं है। यदि आप उस गाथा को एक चरण को यदि श्रद्धा से पढ़ लो, यदि उस गाथा के एक चरण को यदि आप बढ़िया रोमांच से पढ़ लो, तो ये सारा विस्तार तो बुद्धि की समझ का है। बुद्धि को समझाने के लिए, चित्त को लगाने के लिए, उपयोग को एकाग्र करने के लिए, उपयोग एकाग्र नहीं हो पाता इसलिए, चित्त एकाग्र नहीं हो पाता इसलिए, ये, ये सारा, ये सारा प्रयोग तो चित्त की एकाग्रता के लिए है। ये सब सारे, सारी व्यवस्थाएं तो चित्त आदि सब एकाग्रता बनाने के लिए है कि जीव की एकाग्रता बने, जीव एकाग्र हो जाए, जीव को अपने स्वभाव की एकाग्रता प्राप्त हो जाए। ये सारा संयोग तो एकाग्रता बनाने के लिए है, एकाग्रता बने, अंतर, अंतरंग की एकाग्रता बने। लेकिन भगवान आत्मा ये सारा संयोग तो सिर्फ, सिर्फ एक, एक निमित्त मात्र की अपेक्षा से उपस्थित है, एक निमित्त मात्र की अपेक्षा से उपस्थित है। लेकिन मूल उपादान तो तुम्हारा अतीन्द्रिय चैतन्य में स्वभाव है। और यदि व्यवहार से भी मूल उपादान देखें तो ये पूरा विस्तार नहीं है जो हम पूरी इतनी बड़ी चर्चा कर रहे हैं या कोई भी विद्वान जो इतनी लंबी चर्चा कर रहा है, ये मूल उपादान नहीं है। मूल उपादान तो वो गाथा की सिर्फ वो लाइन है, गा, वो गाथा का मूल अर्क है जो कह रहा है जिन उक्तवाणी हृदय चैतन्यत्व।
यदि आप अपने बुद्धि के समझने के विकल्प से ऊपर उठो, यदि आप ये चर्चा चर्चा सुनने के विकल्प से यदि ऊपर उठो और विचार करो, अपने अंतर में देखो, तो भगवान वो जो जिन उक्त वाणी हृदय चैतन्यत्वम जो कह रहा है ना, वो जिन उक्त वाणी जो हृदय चैतन्यत्वम की जो महिमा कर रहा है ना, बस वो ही, बस वो ही, बस वो ही परम आनंद का केंद्र है, वो ही उपादान है, बस वो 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 गाथा उपादान का, का उपादान उपादान शक्ति है, वहाँ से निकल रहा है विस्तार। लेकिन अपने को वो उपादान शक्ति नहीं दिखती ना, वो उपादान शक्ति नहीं दिखती, वो उपादान वस्तु स्वभाव की व्यवस्था की अनुबोधना नहीं होती, वो जिन उक्त भगवान के, वो जिन भगवान के वचन अपने को वो हृदय में नहीं झूल रहे, वो जिन भगवान की वाणी का वैसा बहुमान नहीं आ रहा और निमित्तों संयोगों के विकल्प चल रहे हैं, तो भैया ये निमित्तों संयोगों के विकल्प से अपना उपयोग बहिर्मुख फक रहा है। जो थोड़ा बहुत खिंचाव होता है, जो थोड़ा बहुत आनंद आता है, वो भी नहीं आ रहा, वो भी रुक रहा है। वो उसका रुकने का कारण क्या है कि आपने अपनी धारणा बना ली, आपने अपनी मान्यता बना ली कि हमें ऐसा नहीं हो रहा या हम ऐसा तो नहीं कर रहे। आप परिणमन को परिणमन रूप स्वीकार नहीं करते ना, एक एक तरफ स्वीकार करते हो कि भैया हाँ भैया यहाँ ठीक है, ऐसा ठीक है, ऐसा, दूसरी तरफ स्वीकार ही नहीं करते उसे। हम्म। अपने अनुसार परिणमन को परिणमन के अनुसार स्वीकार नहीं करते, परिणमन को अपने अनुसार स्वीकार करते हो। जहाँ आपका मन, आपकी मानसिकता, आपकी धारणा कह देती है कि सही है तो वहाँ सही कह देते हो, और जहाँ आपकी मन, जहाँ आपके आप मानसिकता कह देती है ये गलत है तो आप गलत कह देते हो। आप दोनों को, आपकी मानसिकता को बिल्कुल अलग रख के जिन भगवान क्या कह रहे हैं आप मात्र उस मात्र में दृढ़ नहीं रहते। बस यदि आप उस मात्र में दृढ़ हो तो आपके अंदर ना कठोरता आएगी, ना आपके अंदर ज़्यादा झुकाव आएगा, ना सरलता आएगी, आपके अंदर में एक सहजता रहेगी बस। भाई क्या जो हो रहा है वो हो ही तो रहा है, और कर्मों का ही तो हो रहा है, और होने वाले परिणमन पर्याय में तो घट रहा है, और जब पर्याय में घट रहा है तो फिर नाना प्रकार के विकल्प और द्वंद्व करके अपनी आत्मा का घात करने से क्या मतलब है। ये शल्यम त्रियम चित्त, इन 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 शल्यों को चित्त में रखने से क्या फ़ायदा अपना? जो होना वो हो ही रहा है, जो व्यवस्था बननी बनी रही है, जो संयोग घटने वो घट ही रहा है, तो फिर इन शल्यों को अपने चित्त में रखने से क्या कार्य का, क्या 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 सिद्धि होगी अपने को? आचार्य देव कह रहे हैं निरोध नित्यम। जब कोई कार्यकारी नहीं है, जब आत्मा के लिए हितकारी नहीं है, जब आत्मा के लिए कुछ कार्य सिद्ध नहीं होने वाला इन शल्यों से, तो आचार्य देव कह रहे हैं निरोध नित्यम, छोड़ो छोड़ो इन्हें भैया, सब छोड़ो। जब कुछ कार्य, जब इन शल्यों से, इन चिंताओं से कोई मार्ग खुल ही नहीं सकता, जब इन विकल्पों से, इन शल्यों से जब कोई हित का मार्ग खुल ही नहीं सकता, जब इनसे अपना कोई हित होने वाला ही नहीं है, जब इनसे आत्मा का कोई कल्याण होने वाला ही नहीं है, जब इन शल्यों से कुछ काम हो ही नहीं रहा, होगा ही नहीं, हो ही नहीं रहा, तो भगवान जब काम ही नहीं हो रहा तो फिर इन्हें पाल के क्यों रखो?
बेमतलब की है ना। जब इन शल्यों से कोई कार्य सिद्धि नहीं हो रहा, जब इन शल्यों से कोई काम बन, हित का कोई काम बन ही नहीं रहा, तो फिर इन शल्यों का पाल के क्यों रखे हो? आत्मा का घात हो रहा है ना, बल्कि आत्मा को पीड़ा हो रही ना, आत्मा में आकुलता हो रही ना, आत्म, आत्मा अनंत विकल्पों में घिर रही है ना इन शल्यों से। जब अनंत, जब ये शल्य आत्मा को विपरीत है, आत्मा का घात करने वाली है, जब ये शल्य आत्मा को, ये चिंता जब आत्मा को, आत्मा की चेतना के विपरीत है, आत्मा की चेतना घात करने वाली है, तो हे चेतन आत्मा, सबसे पहले तुम शल्य को, पर आश्रय को, चिंता को छोड़ो, फिर आकुलता को छोड़ो। और देखो भैया, जहाँ चिंता छोड़ोगे, जहाँ आकुलता छोड़ोगे, जिस आनंद को तुम सुन के, जिस खिंचाव को तुम सुन के प्राप्त करते थे, तुम्हें वो आनंद बिना सुने, बिना प्राप्त, बिना सुने, बिना प्राप्त, यानी कि बिना कोई निमित्त को प्राप्त करे, वो आनंद तुम्हें चलते फिरते प्राप्त होगा। क्यों? शल्य और चिंता के कारण तुम्हारा उपयोग बाहर जा रहा था, और जहाँ शल्य खत्म हुई, जहाँ चिंता गई, वहाँ आनंद आत्मा में ज्ञान अमृत का आनंद अपने आप ही बरत रहा है। भाई जिन भगवान के वचनों की अनुबोधना <laughs> वो तो तुम्हें तुम्हारे उपादान से तुम्हें वाणी के रूप में भी सुनने मिलेगी, क्योंकि तुम्हारा उपादान है। जिन भगवान की देशना तुम्हें वाणी के रूप में भी सुनने मिलेगी, कोई तुमसे वो नहीं छीन सकता। और वाणी के रूप में ना मिले तो चौदह ग्रंथों के अमृत के रूप में फूलना की, गाथा की, किसी भी संयोगात्मक ऐसे एक भी गाथा का एक भी चरण पढ़ लोगे तो आनंद नहीं, वो परमानंद की झरनी अलग जाएंगी। क्योंकि जितना उपादान है जीव का और जितनी उसकी होनार है, जितना गहरा उसका श्रद्धान है, उस अनुसार उसका पुरुषार्थ, उसका अंतर पुरुष उछलेगा ही उछलेगा, कोई नहीं रोक सकता। बाहर में पुण्य पाप की व्यवस्था नाना प्रकार की हो सकती है। हम्म। बाहर में संयोगात्मक स्थितियाँ, बाहर में संयोगात्मक दशाएं नाना प्रकार की हो सकती हैं, लेकिन जो उपादान खिला है, जो उपादान खिला है, जो अंतर उपादान का जागरण हुआ है, जो अंतःकरण से अंतर चेतना का जागरण हुआ है, जो अंतःकरण से अंतरात्मा का जागरण हुआ है, वे उसमें उस, उस जागरण में कोई अंतराल नहीं आने वाला। हम्म। अपने चैतन्यमयी स्वभाव, जो अपना ज्ञायक चैतन्यमयी स्वभाव है, उस उपादान के अंतरात्मा के जागरण में कोई अंतराल नहीं आने वाला, एक रत्ती मात्र अंतराल नहीं आने वाला। रुचि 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 रुचि, बस रुचि में वो परमात्मा सत्ता बैठे, बस अंतर से, अंतर हृदय से रुचि में बैठे कि भैया वह परम पारिणामिक ध्रुव चेतन में अविनाशी सत्ता ही मेरा स्वभाव है, बस मेरा शाश्वत स्वभाव।
जीव की रुचि में बैठे बस रुचि रुचि का खेल है पूरा, रुचि। कि आपकी रुचि में बैठे भैया मैं अतीन्द्रिय आनंद स्वरूप आत्मा हूँ मैं। हम्म, ज्ञान विज्ञान में परमात्मा हूँ मैं। मेरा पर्याय रूप विकल्प से कोई संबंध नहीं है। कोई भी रंच मात्र भी, तनिक सा भी, एक अंश भी मेरा पर्याय अवस्था से बिल्कुल भी संबंध नहीं है, बिल्कुल भी, रंच मात्र भी। इसी आस्था जीव के हृदय में बैठे। देखो गुरु महाराज कह रहे हैं ना कि भाई हृदय में जिन भगवान के वचन को यदि आपको यदि जीतना है कर्म प्रकृतियों को, यदि आपको मुक्त होना है संसार से, यदि आपको निश्चिंत बिल्कुल निर्विकल्प होना है तो उसका उपाय शल्यों में रत रहना नहीं है। तो फिर यदि आपको जीतना है कर्म धाराओं को, यदि आपको जीतना है मानसिक स्थितियों को, यदि आपको जीतना है मन की धाराओं को, तो मन जो मान रहा है, मन जो अच्छे बुरे का निर्णय कर रहा है, सबसे पहले उसको ही पीठ के ऊपर उठना पड़ेगा। तब आप अपने स्वभाव के अहम में और सत्य में जा सकते हो। हम्म, और चलते फिरते आपको आनंद की दशा बने या ना बने तो भी आप आनंद की दशा से भी ऊपर जा सकते हो। स्वभाव मात्र सत्ता, स्वभाव मात्र मेरा चैतन्यमय स्वभाव। और जो ठुकता है, जो पिटता है, वो जो आगे बढ़ता है सब सब दशाओं और अभी और सब स्थितियों को नकारते हुए, वो ही वो ही जीत पाता है, वो ही वो ही ऊपर उठ पाता है। सब स्थितियों को, सब परिस्थितियों को, सब घटनाओं को, सारी संयोगात्मक घटनाओं को, सबको बिल्कुल पीटते हुए, सबको बिल्कुल अलग करते हुए जो जीतता है, हम्म, जो अपने जितेंद्रिय आनंद स्वभाव में जो जीतता है, जो ऐसे स्वभाव को स्वयं में उत्पन्न करता है, बस वही आगे बढ़ता है। गहरे विश्वास के साथ, गहरी निष्ठा के साथ। मैं तो अतीन्द्रिय चैतन्य में आत्मा हूँ। हम्म, सुख में स्वभाव है, बरतता हुआ सुख और आनंद में स्वभाव है मेरा। श्रद्धा की बात है, यहाँ तो विश्वास की बात है, अंतरात्मा के विश्वास की बात है कि हाँ, ऐसा बरसता हुआ, ऐसा प्रकाशित होता हुआ अतीन्द्रिय सुख स्वभाव है मेरा। यहाँ तो आप, आप ये बताओ कि आपको जिन भगवान की वाणी हृदय में कितनी गहराई से और कितने अंतर बैठ रही है। और भगवान का रोज कह रहा है, जितनी गहराई से जितने अंतर में जिन भगवान की वाणी बैठेगी, शल्यों का तो निरोध होगा ही होगा। मिथ्यात देव गुरु धर्म दूरम। हम्म, बाहर में जो मिथ्या देव गुरु दिख रहा है आपको, उन, उनका संग भी छूटेगा। यदि आपके हृदय में श्रद्धा बड़ी है, यदि आपके हृदय में श्रद्धा का लेवल बड़ा है, यदि आपके अंतर की ज्ञान साधना बड़ी है, तो जो मिथ्या देव आदि गुरु हैं उनसे उनका साथ तो आप, संग तो आपसे छूटेगा, अपने आप ही छूटेगा।
अब वो छूटेगा ही, कुछ भी कर लो आप, आपका, आपका लेवल बढ़ेगा तो आप, अपने आप ही आपके संयोगात्मक जो स्थिति है, आपसे नीचे का लेवल है वो छूटता जाएगा। ये अंतर साधना है ना, ये सब कुछ, सब कुछ मिलाएगा, सब कुछ छूटेगा, सारे मिथ्या अभिप्राय मिलाएंगे, सारी अज्ञानता मिलाएंगी, सारी संयोगात्मक विचारधारा मिलाएगी और स्वतंत्र विचारधारा उत्पन्न होगी, स्वाधीन विचारधारा उत्पन्न होगी। अंतर से मिथ्या परिणतियों का सहकार ये टूटेगा। मिथ्या परिणतियों में जो जीव निरंतर अनुरक्त है, महिमा स्वभाव की सुनना है, फिर तत्व चर्चा स्वभाव की सुनना है, जिन देशना स्वभाव, स्वभाव की सुनना है, और दिन भर सुबह से लेकर शाम तक रत ले रकाय में रहना, मिथ्या परिणतियों। हम्म, क्या होगा, कब होगा, कैसे होगा, क्यों होगा, ये सब मिथ्या परिणतियां हैं। ये सारी मिथ्या परिणतियां, ये सारी मिथ्या परिणतियां जीव को अनंत काल से इस मिथ्या संसार में परिभ्रमण करा रही हैं। सब मिथ्या परिणतियां हैं। क्या होगा, कब होगा, क्यों होगा, इनमें इन, इन शल्यों में, इन मिथ्या परिणतियों में रंच मात्र भी सार नहीं है, रंच मात्र भी सार नहीं है, एक रंच मात्र भी जीव का हित नहीं है। और गुरुदेव क्या कह रहा है भैया, गुरुदेव क्या कह रहा है? गुरुदेव तो कह रहा है शुद्धम स्वरूपम तत्वार्थ सार। यदि सार प्राप्त करना है हम्म, तो शुद्ध स्वरूप की साधना करो। शुद्ध स्वभाव की तत्शुद्धम स्वरूपम, जो तुम्हारे अंदर में अतीन्द्रिय शुद्ध स्वभाव है, उसकी आस्था विश्वास है तुम्हें, यदि श्रद्धा है तत्व की, शुद्ध स्वरूप मात्र को यदि तुम साधना चाहते हो, शुद्ध स्वरूप मात्र यदि तुम्हारा तुम्हारा वजूद है, अस्तित्व है यदि शुद्ध स्वरूप मात्र, तो क्या तत्वार्थ साधम, तुम तो प्रयोजनभूत तत्व को साध के बताओ बस, तुम तो बाकी कहीं किसी से कुछ बोलो ही मत, बाकी किसी से कुछ कहो मत, बाकी किसी से कुछ बोलो ही मत, कुछ कहो मत, बाकी कहीं कुछ अपनी बुद्धि को समाधान ही मत दो, बुद्धि मन को बिल्कुल कोई समाधान मत दो। आप इन बुद्धि मन को चलने दो जैसे चल रहे हैं, इन्हें कोई समाधान मत दो, जो पर्याय चल रही है उसे बिल्कुल चलने दो, बिल्कुल मत समझाओ और बिल्कुल छोड़ दो। और एक बिल्कुल अंतर से एक बिल्कुल इन सबसे बिल्कुल बेपरवाह होके और एक काम करो, मैं जुड़ गया बस, अब तो तत्वार्थ साधना, बस तत्व को साधेंगे, तत्व मात्र शुद्ध से तत्व मात्र को साधेंगे, बिल्कुल फुल फ्लैश में साधेंगे, बिल्कुल बिना डरे निरा होकर और पूर्णतः स्वीकार करेंगे। यहाँ हम तो शुद्ध चेतना ही है, शुद्ध चेतना में अपना वजूद है, अपना स्वरूप है, शुद्ध चेतना में पूरी अभिव्यक्ति को व्यक्त करके रहेंगे हम, तो पूरी शुद्ध चेतना की अभिव्यक्ति को व्यक्त करेंगे। अभी है हम में इतनी सामर्थ्य। गुरु महाराज कहते हैं, शुद्धम स्वरूपम सत्वार्थ साधम, शुद्ध स्वभाव को उत्पन्न करेंगे, स्वानुभव में उत्पन्न करेंगे। ऐसे कहने से उत्पन्न होगा क्या? मैं कह रहा हूं कहने से उत्पन्न नहीं होगा, आपकी आस्था, आपके विश्वास, आपके लक्ष्य बनाने से उत्पन्न होगा।
मेरे कहने से उत्पन्न नहीं होगा, मेरे बताने से उत्पन्न नहीं होगा, आपके अंतर के स्वयं के लक्ष्य बनाने से उत्पन्न होगा। आपके अंतर में ऐसे स्वयं की दृढ़ता का दृढ़ता अपने अंतर में अपने ऐसे शुद्ध अभिप्राय को पुष्ट करने से उत्पन्न होगा कि हाँ वो मेरा शुद्ध चैतन्य में स्वभाव, हाँ मेरा वह ज्ञान विज्ञान में स्वभाव, हम्म, हाँ मेरा वो ममले ममल स्वभाव, मेरा ध्रुव ममले ममल स्वभाव। आस्था अंतर से, अंतर से आस्था है मेरी अनंत चतुष्टय में वीतराग सत्ता, मुझे बिलस रही है, मुझे बिलस रही है, मुझे बिलस रही है और निर्बाध रूप से बिलस, बिलस रही है। आपको संयोगात्मक दशाएं दिख रही है ना, आपको संयोगात्मक दशाएं प्रभावित कर रही है ना, आपको संयोगात्मक दशाओं में सत्य सत्य का निर्णय हो रहा है ना, इसका अर्थ यह है कि अभी आप संयोगों की जकड़न में जकड़े हो, आप खुद कुछ मान के बैठे हो। अब ये बात मालूम, सुन लेगा जीव, समझ लेगा, लेकिन फिर वही गोरख धंधे में लगा रहेगा। क्यों, क्यों? इस, इसका कारण ये है कि उसकी बेसिक कर्म प्रकृति है, तो बेसिक कर्म प्रकृति चलेगी और फिर कर्म प्रकृति चलेगी तो विचार वो चलेंगे, क्योंकि अब जिन भगवान के वचनों का विचार करना हर किसी की बस की बात थोड़ी ना। अरे बुद्धिगत बुद्धि से विचार भी कर लिया, बुद्धि को आदत है ना बुद्धि से करने की, तो बुद्धिगत विचार भी कर लिया तो उसे हृदय से स्वीकार करने की ताकत थोड़ी ना। हम्म। वो तो कोई बिरला ही, कोई बिरला ही कोई है जिन भगवान के वचनों के लिए मिटने वाला कोई साधक, हम्म, बिरला साधक जिसे कोई स्थिति परिस्थिति दशा भाव का कोई महत्व ना रह गया हो, वो, वो कोई बिरला साधक है जिन भगवान के वचनों को हर स्थिति और परिस्थिति में बिल्कुल ऊंचा उठा के चलेगा और बाकी सारी परिस्थितियों को नीचे गिरा के चलेगा ना। जब, जब, जब भी कुछ भी करने की कोशिश करोगे तब तब काम बिगड़ेंगे, और जब जब भी अपने स्वभाव शुद्धात्म स्वभाव की ओर समर्पित हो गए तो फिर आएंगे सब लोग पास, हम्म, लेकिन फिर, फिर तुम उलझ जाओगे वहीं, फिर वहीं उलझ जाओगे, फिर वहीं लग जाओगे, तो फिर कोई, क्योंकि कर्म प्रकृति जैसी बंधी है वो तो परिणमित वैसी होंगी, कोई करता नहीं, कोई धरता नहीं, कोई स्वामी नहीं, लेकिन कह दिया बस, विश्वास थोड़ी ना इस बात पे। यदि आस्था हो जाए, श्रद्धा हो जाए, जिन भगवान की वाणी हृदय में स्थित, स्थित हो जाए, जिन भगवान के वचन यदि हृदय में प्रकाशित हो जाए, जिन भगवान के अनंत शुद्ध वचनों का यदि हृदय में केवल ज्ञान रूप प्रकाश हो जाए कि हाँ हाँ जिन भगवान ने ऐसा कहा है, जिन भगवान की वाणी में ऐसा, जिन भगवान के वचनों में ऐसा आया है, जिन भगवान की वाणी ऐसे सत्य को दर्शा रही है, यदि ऐसा आपके हृदय में प्रकाशित हो जाए, हाँ, आपके हृदय में यदि ऐसा प्रकाश हो जाए कि जिन भगवान की वाणी ऐसा दर्शा रही है, जिन भगवान के वचनों में ऐसा आया है, तो ऑटोमेटिकली अपने आप ही, अपने आप ही, अपने अंतर से ही आप ऐसी निश्चिंतता का अनुभव करोगे, ऐसी निश्चलता का अनुभव करोगे जो खिंचाव मिचाव की धारा से अनंत गुनी ऊपर है। स्वभाव के प्रति विश्वास, स्वभाव के प्रति समर्पणता।
और, और अपने आप ही चलते फिरते खिंचाव हो जाएगा भैया। लेकिन एकाग्रता के लिए पुरुषार्थ तो करना पड़ेगा ना। एकाग्रता के लिए जो पुरुषार्थ करना पड़ेगा वह है स्वाधीनता में आना है एकाग्रता का पुरुषार्थ। खिंचाव के लिए यदि आपको पुरुषार्थ करना है तो वो मुझे सुनना नहीं है पुरुषार्थ। अरे जो मुझ-, मुझे सुन के जो आपको खिंचाव हो रहा है वह यदि आप खुद अपने ज्ञान उपयोग से यदि दो मिनट के लिए चिंतन करोगे तो आपको इससे अनंत गुना हो सकता है। लेकिन आदत क्या है? आश्रय लेने की। हम्म, आश्रय लेने की। वो क्यों भैया? क्योंकि अभी उपयोग में भैया इतनी एकाग्रता नहीं बनती ना, और इतनी एकाग्रता वैसे खुद बनाने की कोशिश करो तो बुद्धि, मन, चित्त इतने घुमाते इतने घुमाते हैं कि आप, आप, आप कहते रहते हो तो वो को जल्दी फटाफट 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 हो जाता है वो काम। वैसा अनुभव, वैसा आनंद, वैसा खिंचाव, जल्दी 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 आपके शब्दों के शब्दों के साथ, शब्दों के माध्यम से वो अंदर में जितना ज्ञान उपयोग चल जाता है, जितना खिंचाव हो जाता है, जितनी आनंद की स्थिति हो जाती है, जितनी अनुमोदना हो जाती है, वो सरलता से हो जाती है। खुद करने की बात आए तो भैया फिर वो इतना रुझान नहीं लगता, वो इतनी रुचि नहीं लगती। हाँ बस यही तो है, यही तो है, यही तो है। वो भी उसमें भी भेद पाल लिए कि हम इस, इनकी सुनेंगे तो ही होगा, यहाँ बैठ के सुनेंगे तो ही होगा, यहाँ आके करेंगे तो ही होएगा। सब मानसिक कल्पनाएं और मानसिक धारणाओं को जीव ने इतना पुष्ट कर लिया है, मन की धारणाओं को इतना पुष्ट कर लिया है, इतना पुष्ट कर लिया है कि वो इन मन की मान्यता, मन की धारणाओं में ही इतना संयुक्त हो गया है, ऐसा लथपथ एकमेक हो गया है कि उसे इस मन से ऊपर की और कोई धारा ही दिखाई नहीं देती। हम्म। मन, मन की मानसिकताओं से ऊपर इसे जिन भगवान के वचनों का, शुद्ध स्वभाव की साधना का भाव ही प्रकट नहीं होता। सब निमित्त संयोगों में इतना उलझ गया है, इतना ज़्यादा उलझ गया है कि इसको सहज शुद्ध भाव, सहज शुद्ध भाव, शुद्धम स्वरूपम, शुद्ध स्वभाव की साधना, जो तत्वार्थ की साधना है, उस तत्वार्थ की साधना का भाव प्रकट नहीं होता कि भैया मैं तत्व, तत्व मात्र, स्वभाव मात्र, सत्ता मात्र हूँ। यहाँ गुरु माँ ने ये स्थापना करी है शुद्ध स्वरूप की। इसके बाद अगली गाथा विशेष साधना को लेके आएगी, कल से प्रारंभ करेंगे अगली गाथा, और फिर कल से फिर वही मोटी ज्ञान धारा से चर्चा होगी। सूक्ष्म रहस्य एकदम, लेकिन उस रहस्य को कौन पी पाएगा? वो जो ज्ञान धारा चलती है ना, जो जहाँ सिर्फ एक सौ वो ध्रुव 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 ध्रुव, जहाँ तो वहाँ आनंदित तो सब होते हैं। वो, वो जो ज्ञान धारा है ना, उस ज्ञान अमृत का शुद्ध उपभोग होता है सीधा सीधा।
और कोई और कहीं अभिप्राय नहीं जाता, और कोई चिंता नहीं होती, और कोई सल नहीं होती। सीधा सीधा ज्ञान उपयोग का सीधा सीधा बल मिलता है। समझने और समझाने की तो कोई बात ही नहीं होती, मन बुद्धि को तो रस ही नहीं मिलता। लेकिन भगवान उस ज्ञान धारा का रस पीने के बाद भी, उस ज्ञान धारा को ग्रहण करने के बाद भी ये जीव आत्मा को बुद्धि की संतुष्टि नहीं मिलती ना, मन की संतुष्टि नहीं मिलती ना, तो फिर बस फिर उसे फिर कुछ और चाहिए। क्योंकि वर्तमान में कर्म धारा है ना। हम्म। समझने चाहिए, समझाने चाहिए। क्यों भैया, क्यों चाहिए समझने और समझाने? तो ये समझने समझाने इसलिए चाहिए कि समझने समझाने से क्लियर होती ना बातें, क्लियर होती तो रस आता है, क्लियर करने में रस आता है। हाँ, भूमिका भी है ये, ये बात तो ठीक है, क्लियर करने में रस आता है, लेकिन भगवान जी इस भूमिका से ऊपर उठ जाओ बिल्कुल कि, कि ये क्लियर किसको हो रही है, तो क्या क्लियर करना है। अब तो एक बार डिक्लेयर करो, बस एक बार क्लियर करो, आत्मरमणता के अलावा और कुछ क्लियर नहीं करना अब तो, बस आत्मानंद के अलावा और कुछ क्लियर नहीं करना। श्रद्धान ज्ञान की निर्मलता के लिए यहाँ क्लियर करने की, समझने समझाने की कोई आवश्यकता नहीं। साधना को, साधना को बुद्धि से जानने से मोक्ष मार्ग नहीं चलता। जहाँ मोक्ष मार्ग प्रारंभ होता है वहाँ बुद्धि स्वयं सूक्ष्म से सूक्ष्म साधना के रहस्यों को खुद निकाल के लेके आती, खुद चलती है वो अपने आप ही, हम्म, अपने आप ही चलती है। आपको तो अपनी अंतर की अंतर ज्ञान धारा को मजबूत करना है। आपको तो अंतर में अपने अंतर आनंद के अमृत को पीना है। देखो अच्छा, आ, आज की चर्चा भी बहुत अच्छी लग रही होगी, कल की बहुत अच्छी लगी होगी। क्यों? पूरी समझा रहे हैं, पूरी एक एक चीज सामने रख के रख रहे हैं, एक एक चीज को बिल्कुल स्पष्ट करके बिल्कुल सामने खोल खोल के बोल रहे हैं। बहुत अच्छी लग रही होगी भैया हाँ ये भी सही, ये भी सही, ये भी सही, आनंद आ रहा होगा। लेकिन फिर जब एक ही रटना लगाते हैं कि वो भेरा है धम से, हम्म, शुद्ध बुद्ध नित्य एकदम ज्ञान धारा के रूप में प्रवाहित हो रहा है, बस उसमें देखो, उसमें कहाँ इतना वो, हम्म, उसमें कहाँ ऐसा उपयोग लगता, उसमें कहाँ एकदम चित्त डूबता। जबकि उसमें भी थोड़े बहुत समझाना हो जाता है, थोड़ा बहुत बताना हो जाता है, लेकिन वो एकदम कहाँ तुम कहाँ उन समझाने समझाने सम, समझने समझाने की धारा से बिल्कुल अलग, वही मैं ध्रुव हूँ, ध्रुव हूँ, ध्रुव हूँ। कहाँ तुम गाथा की प्रतीति रख पाता। अच्छा बताओ, इतनी देर से ये चर्चा चल रही है, इसमें गाथा की प्रतीति कितनी देर रह रही है? भैया शुद्धम स्वरूपम तत्वार्थ साधम, मैं ध्रुव हूँ, शुद्धम स्वरूपम तत्वार्थ साधम, शुद्धम स्वरूपम तत्वार्थ साधम, शुद्धम स्वरूपम तत्वार्थ साधम, जनोक्त वाणी हृदय चैतन्यतम। कहाँ रह रही गाथा की प्रतीति?
जो जहाँ कहा जा रहा है भाई हाँ जो ये जो कह रहा है वहाँ उपयोग तो लगाना पड़ेगा ना, एकाग्र होकर तो सुनना ही पड़ेगा ना। हाँ ये बात तो सही है कि इस समय यहाँ उपयोग लगाना पड़ेगा, एकाग्र होकर सुनना पड़ेगा, लेकिन यदि यहाँ एकाग्र होके यहाँ सुन, एकाग्र होकर सुनने और समझने के रस से भी यदि तुम वो शुद्धम स्वरूप में चले जाओगे ना, तो फिर सुनने की आवश्यकता ही नहीं रह जाएगी। सुनना तो फॉर्मेलिटी रह जाएगी बस, सुनना तो एक परिणामन रह जाएगा। वो इसलिए रह जाएगा क्योंकि उपादान की बलवत्ता में है, निमित्त की संयोगात्मक स्थिति ऐसी है। ये सुनना मात्र एक व्यवहार रह जाए, सुनने वाले सुनाने वाले मात्र एक व्यवहार में रह जाए और निश्चय में अपना ध्रुव त्रिकाली परमात्मा बच जाए, समझ लो उसी समय से मुक्त। लेकिन जे जे कार्य हर किसी से नहीं होगा, लेकिन जे बात पक्की है, क्योंकि पुण्य की लोग की जीव कहता है कि हमें पुण्य से कोई मतलब नहीं है, जीव कहते हैं कि हमें बाहर के बाहर के संयोगों से कोई मतलब नहीं है, लेकिन रस पूरा का पूरा जीव के पास वो ही है। बाहर का यश देख के, कीर्ति देख के, पुण्य देख के, संयोग देख के, संग देख के, सबका प्रवाह मात्र संयोगों में ही है। हमारा भी हो चाहे सब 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 में हम भी हैं, सबका यही है, बाहर ही है उपयोग, पूर्व बाहर की ओर ही भागता है। बाहर की सारी व्यवस्था में, व्यवस्थित व्यवस्थाओं में हस्तक्षेप करने में ज़्यादा आनंद आता है, लेकिन स्वभाव के आनंद लेने में, स्वभाव की सत्ता को स्वीकार करने में, स्वभाव का रस लेने में बोलना भाई पात्रता ही नहीं है। यहाँ ये कह के निकल लेता है कि पात्रता ही नहीं है। और गुरु महाराज पात्रता की बात बता रहे हैं, जिन उक्त वाणी हृदय चैतन्यत्वम, भैया जिन भगवान की वाणी हृदय में चिंतन करोगे तो पात्रता बनेगी। तो फिर कह देता अरे अब कर लेंगे, हो जाएगा, अब समय ही नहीं है, समय ही नहीं है, फिर समय ही नहीं है, फिर सीधा भाई ना, समय ही नहीं है। अब जिनैन भगवान की वाणी के लिए समय नहीं है, अब क्या करोगे आप? जिन भगवान के वचनों को धारण करने के लिए ही समय नहीं है, अब क्या करोगे आप? क्या बताओगे, क्या दर्शाओगे? जिन जिन भगवान के वचनों का हृदय में स्वाभिमान तो हो, जिन भगवान की वाणी का हृदय में बहुमान तो हो, जिन भगवान के वचन अंतरात्मा से स्वीकार तो हो। जिन भगवान ने कहा है, जिनेन्द्र देव के आचार्य तारणतरण देव जगा रहे हैं, आचार्य तारणतरण देव कह रहे हैं, भगवान जिन भगवान के वचनों का यदि हृदय में स्थाप करोगे तो मिथ्या आदि सल दूर होंगी, बिल्कुल आपका हृदय पवित्र होगा। और जहाँ हृदय पवित्र होगा, हृदय में चैतन्यमय तत्व का वास होगा, वहाँ शुद्ध स्वरूप की साधना प्रारंभ होगी।
हृदय में अशुद्धि हो, हृदय में पर अश्रद्धान गूंज रहा हो, हृदय में पर्याय परिणमन के प्रति रुझान चल रहा हो और आप सोचो आनंद की स्थिति बन जाए तो फिर वो असंभव है। और बंद भी जाएगी तो क्षणिक बनेगी थोड़ी देर के लिए बस, उसके बाद फिर भूल जाओ। क्यों? तो हृदय में दूसरा भी स्वीकार है ना, दो चार दो चार चीजें स्वीकार होंगी तो सब थोड़ी देर ये, थोड़ी देर ये, थोड़ी देर ये, थोड़ी देर सब मिला जुला चलेगा। और एक स्वरूप मात्र स्वीकार होगा, जिन भगवान के वचन मात्र स्वीकार होंगे, तो वो आनंद की स्थिति परमानेंट आपको दिखेगी नहीं, ये बात याद रखना। लेकिन आप जब चाहोगे जब देख लोगे उसे। निश्चिंता विश्वास बहुत बड़ी चीज है। देखो अभी कर्म उदय है ना, संयोगात्मक कर्म उदय है ना, तो नहीं बैठ पा रहा सामायिक में, नहीं बैठ पा रहा है ध्यान में, नहीं कर पा रहा है आप संयोगात्मक पुरुषार्थ, जो संयोगात्मक पुरुषार्थ होता है वो नहीं हो पा रहा है, दिन ऐसे ही निकल रहा है, निकलने दो। लेकिन आप अपने ज्ञायक ध्रुव स्वभाव की मजबूती को तो आप विशेषता से ध्यान दो। आप ज्ञायक स्वभाव की मजबूती पे तो विशेषता से ध्यान दो कि मैं तो वो अखंड आनंद का नाथ हूँ जो ब्रह्म में सत्ता है। आप पर प्रयास से प्रभावित तो मत हो, अपने स्वरूप की श्रद्धा को तो उठा के रखो, स्वभाव के बहुमान और जिन भगवान के वचनों को तो उठा के रखो ऊपर, और परिस्थितियों को निकलने दो। और परिस्थितियां निकलेंगी और परिस्थितियां अनुकूल भी होंगी, लेकिन वो पुण्योदय से होंगी। हम्म, वो पुण्योदय से होंगी। जिसका पुण्योदय जितना बलवत होगा उस अनुसार परिणमन होगा। लेकिन भैया साधना तो अपने स्वभाव को ऊपर उठाने से होगी बस, ये आपको बिल्कुल नोट करके रखना पड़ेगा। और समय आएगा उस, उस सत्य को प्र, प्र, प्रकाशित होने का जिस समय दिन समय आएगा उस दिन लोकालोक प्रकाश कम, तीनों लोग प्रकाशित होंगे उस केवल ज्ञान से, तीनों लोगों में प्रभाव ना होगी उससे। वो तो समय शुद्ध स्वभाव की साधने की बात है। आज किसी का समय, कल किसी का समय, सबके समय बंधे हुए हैं। किसको कब केवल ज्ञान होगा, किसके निमित्त से कब कितनी प्रभावना होगी, किसके निमित्त से कितने भव्य जीवों का, का, का कैसा संग होगा, कैस कैसी व्यवस्थाएं होंगी, सब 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 सुनिश्चित है। केवल ज्ञान में किसके समोषण में कितने भव्य जीवों का तारण तरेंगे, तरेंगे, सब निश्चित है। कोई पहले तो कोई बाद में, किसी के निमित्त से आज तो किसी के निमित्त से कल, हम्म, सबका नियोग संयोग सब निश्चित है। इसलिए बिल्कुल बिल्कुल एक एक रत्ती मात्र भी उपयोग निमित्तों के विकल्पों को हाईलाइट ना करें। और यदि कोई, यदि यदि अपना निमित्त उपादान का निमित्त किसी को मानते हो तो फिर वो है जिनैन भगवान की देशना, एक गुरु महाराज की गाथा है। इसके अलावा उपादान का निमित्त कोई हो ही नहीं सकता।
जिनेन्द्र भगवान की देशना और गुरु महाराज की गाथाएँ है, लेकिन हमें समझ में तो आती नहीं। हम्म, यदि यदि गुरु महाराज की गाथाएँ समझ में नहीं आती ना तो ये देशना ही नहीं सुन पाते। वो उनकी गाथाएँ बोलती हैं, उनके प्रति श्रद्धा ही बोलती है, जिन भगवान के वचन ही बोलते हैं। बस लगता है आपको ऐसा कि कोई सुना रहा है, कोई समझा रहा है, कोई बता रहा है। महिमा तो वहीं से झरती है। यदि ये गाथा नहीं होती तो ये विस्तार कैसे होता? विस्तार तो अनंत बार हो चुका, लेकिन बात तो उपादान के प्राप्त होने की है। मिला है उपादान, आस्था है उस उपादान की, शक्ति है वो उपादान, लेकिन क्या करें, महिमा फिर भी सुनाने वाले की रहेगी, क्योंकि निमित्त तो है ही ना आखिर, और जीव की दृष्टि निमित्त पे ही है। निमित्त को नकारने की बात नहीं चलती, बात चलती है कि विकल्पों का कारण संयोग है, निमित्त है, विकल्पों का कारण उपादान नहीं है। उपादान तो सहज बह रहा है, लेकिन जीव को हमेशा विकल्प ही पसंद है ना, इसलिए वो हमेशा निमित्त को ही प्रमुख करके बात करता है, उपादान की बात ही नहीं होती उससे। उपादान, यदि उपादान की बात आ जाए तो सल बसती ही नहीं है, सल बसती ही नहीं है। उपादान की बात आ जाए तो मिथ्यात्व बसता ही नहीं है। उपादान की बात आ जाती है तो अज्ञानता बसती ही नहीं है। बात सहज साधना होती है और प्रमाद भी नहीं रहता, और सहज श्रद्धा, श्रद्धान भी रहता है, और सहज श्रद्धान की बलवत्ता पे सहज सत्य की स्वीकारता के अनुसार साधना भी चलती है। और कुछ लोगों को ऐसा लगता है वे साधना चलने लगती है तो वही श्रद्धान पड़ जाता है। गलत। साधना चलती है तो श्रद्धान बढ़ता है, पिटता नहीं, कभी नहीं पिटता, कभी नहीं पिटता। साधना के काल में श्रद्धान बलवत होता है। क्यों वही है, क्यों होता है? साधना के काल में कर्तृत्व की मानता तो रहती है। तो, तो बताओ, अच्छा श्रद्धा के नाम के काल में भी तो क्या वो कर्तृत्व की मानता खत्म हो गई? जो कर्तृत्व की मानता है वो क्या खत्म हो गई? अभी भी है। साधना के काल में भी है, श्रद्धा के काल में भी। श्रद्धा के काल में तुमने श्रद्धा के बल पर दबा दी है। साधना के काल में साधना कर रहा हूँ ऐसी मानता के साथ निकल रही है वो, लेकिन भगवान जो शुद्ध स्वरूप को साध रहे हैं, शुद्ध स्वभाव के ध्यान ज्ञान अभ्यास में जो शुद्ध स्वरूप की साधना में जो उपयोग लगा रहे हैं, स्वभाव को ही लक्ष्य में रख के, उन जीवों की वह श्रद्धा जो कर्तृत्व की मानता है वहां से भी निकल के बाहर आ जाएगी, टूट टूट के निकल के बाहर आ जाएगी। जितनी कर्तृत्व में वो भी निकल के बाहर आ जाएगी। लेकिन लक्ष्य में स्वभाव होना चाहिए, शुद्ध शुद्ध स्वरूप। गुरु मायने का शुद्धम स्वरूपम तत्वार्थ साधन। लक्ष्य में शुद्ध स्वभाव हो, उसके अलावा आप संयोग में क्या कर रहे हो कोई मायने नहीं रखता।
सही क्या है? संयोग में आप क्या कर रहे हो, कैसा कर रहे हो, कोई गिनती नहीं है। अब ये बात हम रोज कह रहे हैं, लेकिन किसी को प्रभावित नहीं कर रहे। सबको संयोगी पसंद है। आपके संयोग में निमित्त में आप क्या आग लगा रहे हो, क्या उपद्रव कर रहे हो, क्या संयोगात्मक स्थिति घट रही है, कोई भी कोई भी बात एक रंच मात्र भी महत्वपूर्ण नहीं है। कुछ भी परिणामन एक रंच महत्वपूर्ण नहीं है। साधना में, हाँ साधना में भी कह रहा हूं मैं, साधना में भी कोई भी परिणामन महत्वपूर्ण नहीं है। फिर कोई भी भाव महत्वपूर्ण नहीं है, कोई भी क्रिया महत्वपूर्ण नहीं है। फिर आपको शुद्ध स्वभाव की लगन कितनी बनी हुई है, बस यह महत्वपूर्ण है। चैतन्यमय स्वभाव की सुरत, ध्रुव वीतराग ज्ञान विज्ञान स्वभाव की हृदय में जिज्ञासा छटपटाहट कितनी बनी हुई है, ये महत्वपूर्ण है कि जिन बहनम जयवंत, जिन भगवान के वचन जयवंत है, जिन भगवान के द्वारा कहा हुआ विज्ञान घन स्वभाव जयवंत है, अनंत चतुष्टय में स्वभाव जयवंत है, जिसका हृदय का तार सीधा जिन भगवान के वचनों से जुड़ गया हो, उसे किसी से कुछ लेना देना नहीं। यदि जिन भगवान के वचनों से जुड़ा है तो तीन काल में, तीन लोक में कोई भी स्थिति, घटना, परिस्थिति उसको जिन भगवान के वचनों से नहीं तोड़ सकती। सब परिस्थिति व्यवहार में घटेंगी, संयोग घटेंगे, आकुलताएं, अनुकूलताएं, प्रतिकूलताएं आएंगी, लेकिन वो सब कुछ कोई मायने नहीं रखती, चाहे दस साल, चाहे पचास साल, चाहे कितने ही कर्मों के उदय हो, पूरे जीवन में कर्मों का उदय भरा हो, एक समय की शांति ना हो, लेकिन जिन भगवान के वचनों से यदि उसका हृदय का तार जुड़ चुका है, स्थापित हो गए हैं जिन भगवान के वचन उसके हृदय में, तो भगवान आखिरी के एक सेकंड में केवल ज्ञानी प्रकट हो जाएगा सीधा। इत, इतना पुरुषार्थ उछलता है, पूरी, पूरा परिणमन, पूरा संयोग कैसा निकल गया कोई मायने नहीं रखता, पता ही नहीं लगता कि क्या हुआ, कोई गिनती में नहीं आता। सिर्फ एक सत्य को पकड़ के, एक सत्य की, तत्व की, लक्ष्य की निष्ठा को पकड़ के, बाकी बाहर के संयोग को जो पूर्ण तरह से विस्मृत कर दे, भूल जाए, बिल्कुल विस्मृत हो जाए, बस आद्यम अनादि शुद्धम। एक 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 सत्य स्मरण में आए, जिन वैनम जयवंतम अप्पा अप्पम तारम, आत्मा ही आत्मा को तारेगा। ये बहुत दिनों बाद ये सूत्र याद आए। भगवान ये सूत्रों के आधार पर ही मालारोहण हो रही है। यहाँ यहाँ कोई करता है ना यहाँ कोई धरता है, इन सूत्रों के आधार पे ही पूरी साधनात्मक घटना घट रही है मालारोहण जी में। इन सूत्रों के माध्यम से ही ये माला का गुथा, गोत, गूथा जा रहा है अपनी पात्रता भूमि के अनुसार। इन सूत्रों के अनुसार इस माला को गूथा जा रहा है, गठा जा रहा है, मजबूती से गठा जा रहा है।
गुरु महाराज की को देखो ना, पिछहत्तर गुणों की अनुमोदना से देखना भी आगे कहा था हम कैसे अरिहंतों की अनुमोदना करेंगे, सिद्धों की अनुमोदना करेंगे, केवल ज्ञानी परमात्मा की, पिछहत्तर गुणों की, धर्म की, शास्त्र की, एक एक चीज की कैसे अनुमोदना करेंगे बारीकी से, क्यों करेंगे? वो ये शुद्ध धर्म की, शुद्ध धर्म की प्रभावना की, शुद्ध चेतना की, शुद्ध ज्ञान विज्ञान की, ये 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 ऐसी ऐसी गहरी गहरी अनुमोदना करेंगे कि उन अनुमोदनाओं के बल पे कर्म क्षीण होंगे। और अपन अपन का सोचते हैं कि भैया अमित भैया ये प्रवचन कर रहे हैं तो इनके प्रवचनों की अनुमोदना करने से हमको काम बन जाएगा। जा, जा से नहीं होएगा काम। ये तो ये देशना, ये तो सर्व भगवान की देशना का एक अंश भी नहीं है भगवान। तो भैया अमित भैया के प्रवचनों की बुराई करें क्या? जे भी नहीं करने। सहज सहज सरलता, बिल्कुल बिल्कुल आराम से, बिल्कुल निश्चिंतता से, बिल्कुल एकदम निर्भयता से, बिल्कुल एकदम बिल्कुल निशंकता से क्या करें? अरे जिन भगवान के वचनों की अनुमोदना करो, जिन भगवान के वचनों का सहकार करो। बाकी तो ये सब तो निमित्त संयोग है, ये तो मिलेंगे और नहीं मिलेंगे, ये सब संयोगात्मक स्थिति जैसे आपके उपादान में क्रमबद्ध अवस्था में बंधे हुए वैसी व्यवस्था है। लेकिन मूल तो आपका ध्रुव शुद्ध जो उपादान है वो है। अब जीव कहेगा कोई भी वे उपादान दिखता ही नहीं है, <laughs> उपादान महसूस नहीं होता, वे होनहार जानने में नहीं आती, तो बस लगे रहो विकल्पों में। और जब तक ये शल्य है, जब तक मिथ्यात्व से नज़दीकी है, जब तक अज्ञान से जीव जुड़ा है, तब तक उसको इन चौरासी लाख योनियों के परिभ्रमण से कोई बचाने वाला नहीं है। जब तक जीव जुड़ा हुआ है मिथ्या से, जब तक जीव अज्ञानता से जुड़ा हुआ है, जब तक जीव बाहर के उपद्रव से जुड़ा हुआ है, तब तक उसे कोई सुरक्षित करने वाला नहीं है। ये, ये कंडीशन है जीव की। जब तक वह पर्याय से, परिणमन से, पर से जुड़ेगा, तब तक उसकी सुरक्षा नहीं होगी। कंडीशन है जीव की। जीवात्मा को मेन में मेन यही सबसे बड़ी कंडीशन है। क्या करें? एक ही उपाय भगवान, जिन भगवान के वचन, जिन भगवान के वचन, जिन भगवान के वचन। जिन भगवान के वचन क्या कह रहे हैं, जिन भगवान की वाणी में क्या आ रहा है, जिन भगवान के उपदेश में क्या है, उन जिन भगवान के वचनों के उपदेश की, जिन भगवान के वचनों की यदि महिमा हृदय में आ जाए तो अपने आप ही, अपने आप ही दूध का दूध, पानी का पानी, पर्याय पर्याय में रह जाती है और स्वभाव स्वभाव में अलग अलग प्रतिबिंबित होता है।
भेद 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 ज्ञान की सच्ची कला आती है। पर्याय पर्याय में प्रतिबिंबित होती है कि भैया पर्याय परिणमन में बीत जाएगा। इसमें भैया अच्छा भैया, पर्याय परिणमन में भी तो अपना कुछ समन्वय, कुछ सुधार, कुछ बिगाड़, कुछ होता है। फिर पर्याय परिणमन में अपना सिर्फ़ इतना होता है कि अपन सहज रहो बस। इसके अलावा कोई भी ना सुधार होता, ना कोई भी बिगाड़ होता, ना अहंकार हो, ना आपके पास उनसे भयभीत पना हो। बस सहजता से छोड़ दिया जाए। भैया अब कसाई चल रही है, राग चल रहा, देश चल रहा, सहजता में छोड़ दिया जाए उसे। बस जैसा चल रहा परिणमन की धारा में, उसे ना बढ़ाया जाए, ना उसे लपेटा जाए, ना उसके लिए कल के लिए कोई निर्णय किया जाए कि कल इसका क्या किया जाएगा। एक ही निर्णय है कि ये सब छोड़ना है और जिस दिन छोड़ छोड़ना है उस दिन छूटेगा सिर्फ़ स्वभाव में जाने से, अब और कहीं जाने से नहीं छूटेगा बस। इसलिए बाहर में करना कराना धरना धराना सारे विकल्प को छोड़ के एक निष्ठा यदि जो कर लेगा, एक निष्ठा, सिर्फ़ एक निष्ठा, दूसरी नहीं। क्या निष्ठा? कि शुद्धम स्वरूपम तत्वार्थ साधने योग्य यदि कुछ है तो मेरा शुद्ध स्वभाव। हम्म। साधने योग्य यदि कुछ है, आराधना करने योग्य कुछ है, वंदना करने योग्य कुछ है, यदि कहीं समर्पित होने के लिए कोई स्थान है, यदि किसी का स्वाभिमान रखने के लिए कोई स्थान है, तो वो मेरा अनंत चतुष्टय में ध्रुव स्वभाव है, इसके अलावा कोई नहीं है। अब जी, अब अब भी लिखे तो ये चर्चा करो अपन बहुत अच्छे से, हाँ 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 सब कह देंगे, लेकिन जब साधना करने की बारी आएगी, इस इस सत्य को लक्ष्य में रख के प्रमुख करके आगे बढ़ने की बारी आएगी, तो फिर सब फुश, फिर वो पर्याय परिणमन, बाहर की व्यवस्थाएँ, निमित्त संयोग की व्यवस्थाएँ, और फिर बहुत सारे इतने सारे विकल्प हैं जीव के बुद्धि की समझ के, इतने तर्क हैं, इतने तर्क हैं कि उन सारे कुतर्कों को सामने रख के वो बस अपनी मनमानी करेगा, फिर दुखी होगा। इतने कुतर्क हैं पर्याय धारा में, इतने कुतर्क हैं, इतने कुतर्क हैं कि जीव कहेगा ऐसा भी तो है, ऐसा भी तो है, ऐसा भी तो है, ऐसा भी तो है, फिर वो गाड़ी खिंचती जाएगी पर्याय परिणमन में, फिर सामने वाला कहेगा हाँ भाई भाड़ में जाओ। भाई जब वस्तु स्वरूप पीना ही नहीं है, जिन उक्त जिन्हें भगवान की वाणी स्वीकार ही नहीं करना, जिन भगवान के वचनों को हृदय से अंगीकार ही नहीं करना, तो फिर फिर कोई कुछ भी कहता रहे, फिर कोई कुछ भी समझाता रहे, फिर, फिर कोई कुछ भी करता रहे, फिर वो बात अंतर जाती नहीं है।
रुचि, रुझान रुझान, यहाँ रुझान की बात है कि आपका रुझान कहाँ है? रुझान रुझान रुझान। यदि आपका रुझान शुद्ध स्वभाव की साधना में है, यदि आपका रुझान ध्रुव स्वभाव की साधना में है, यदि आपका रुझान अपने तत्व मात्र को साधने के में है तो मुक्ति का मार्ग है भैया। हम्म। और यदि रुझान इधर उधर की व्यर्थ की कल्पनाओं में है, इधर उधर की शल्यों में है, इधर उधर की उलझनों में है तो फिर भैया रुचि, रुझान बढ़ाओ आप। भैया लेकिन हमें स्वरूप की स्वीकारता तो है, हमें तत्व का श्रद्धान तो है तो फिर हम क्यों इधर उधर उलझ रहे हैं? तो भैया तत्व का श्रद्धान रुचि होने के बाद भी आप इधर उधर उलझ रहे हो, इसका अर्थ ये है कि वह रुझान, वह रुचि होने के बाद भी आपको आपके अंतर में चलने वाले अंतर विकल्पों का महत्व है, बस संयोगों का महत्व है आपको। स्वभाव की रुचि होने के बाद संयोगों में हाँ हो सकता है, तो स्वभाव की पूर्ण रुचि तो पूर्ण रुचि तो नहीं है अभी, और स्वभाव की रुचि के साथ संयोग का महत्व हो सकता है, कोई बड़ी बात नहीं। स्वभाव की रुचि अलग खाता है और संयोग का महत्व अलग खाता है। महत्वपूर्ण करना, चाहे कोई सा भी संयोग, चाहे द्वेष का हो, चाहे राग का हो, चाहे दुख का निमित्त हो, चाहे सुख का निमित्त हो, सारे निमित्त सारे संयोग मात्र पर्याय की धारा में है। अब ये सब कह देंगे बिल्कुल भैया सही में पर्याय के परिणाम में तो एक समय की धारा में ही तो भैया वो एक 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 समय की धारा ही करके तो ये अनंत संसार बंधा है। अच्छा बताओ अनंत संसार क्या है? जैसे तुम अनंत कहते हो, अनंत संसार, ये पूरा अनंत संसार एक एक समय की धारा को जोड़ के बना है। हम्म। एक एक समय की धारा को छोड़ के जोड़ के एक एक धारे एक एक समय की धारा को संचय करके एक एक समय के तुम्हारे भाव परिणाम, एक एक समय के तुम्हारे क्रियाकलाप, एक एक समय की तुम्हारी बहिर्मुख दृष्टि, एक एक समय का निमित्त निमित्तिक निमित्तिक संयोगों में अपना एकत्वपना, एक एक समय की अज्ञानता, एक एक समय का कुज्ञान, इन सबसे मिलके ही अनंत संसार बना है। एक समय का मिथ्यात्व अनंत संस्कार संसार को उत्पन्न करता है। एक समय की पर पर्याय की स्वीकारता ही अनंत कर्मों का आश्रय कराती। तो ये एक एक समय से मिलके ही अनंत संसार की रचना हुई है। ये अनंत संसार और कहीं से नहीं आया, एक एक समय में इकट्ठा हुआ है। तो क्या करें भैया मुक्त होने के लिए? यदि इस अनंत संसार से मुक्त होना है तो वर्तमान के एक समय में चलने वाली जो पर्याय की अवस्था है, उस एक समय की पर्याय की अवस्था से ही मुक्त हो जाओ बस।
एक समय की भी पर्याय की अवस्था, संयोगात्मक, वियोगात्मक, कोई सी भी पर्याय की अवस्था में, एक समय की कोई सी पर्याय की स्थिति में आपका जुड़ान ना रह जाए, बस। आपका अपनत्व ना रह जाए, आपका ममत्व ना रह जाए। यदि आपका अपनत्व ना रह जाए, आपका ममत्व ना रह जाए, आपका जुड़ान ना रह जाए तो समझो छूट गए, निकल गए। और यदि आपका जुड़ान रह रहा है, आपका अपनत्व रह रहा है, आपका ममत्व रह रहा है तो आप उलझे हुए तो भाई इस भूमिका में जुड़ान कहाँ टूट जाएगा, अपनत्व भी कहाँ टूट जाएगा कहना भैया अभी तो पूरे इंद्रिय विषय में लगे हैं, ममत्व भी कहाँ छूट रहा कहना, अभी पर्याय दिख रही है, पर्याय जानने में आ रही है, अब नहीं छूट रहा भैया तो फिर हम्म, पुरुषार्थ करो। तो पर्याय धाराएँ जैसी बंदी वो थोड़ी ना आना रुकेंगी, संयोगात्मक धाराएँ थोड़ी बदलाएंगी, संयोगात्मक कर्म थोड़ी बदला जाएंगे, आपको दृष्टि बदलने का पुरुषार्थ करना है भाई। अब यदि कोई यहाँ पे भी आके कोई रोने लगे भाई दृष्टि भी नहीं बदला रही, हमें तो वही वही दिख रही है, तो भैया कर्म धारा का समय समता भाव रखो थोड़ी सी देर, ना क्रोध करो, ना काम करो, ना विकार करो, क्रोध काम विकार सबको जानो देखो, बस एक अभ्यास करो, जो निकल रहा है वह स्वतंत्र निकल रहा है, बस मैं स्वतंत्र चेतना, स्वाधीन चेतना का चिंतन करो, बस जिनुक्त वाणी हृदय चेतनेत्व, सब भूल जाओ। फिर जब कुछ नहीं हो रहा ना, कुछ हो ही नहीं सकता ना, जिनुक्त वाणी हृदय चेतनेत्व। जब कुछ भी नहीं चले हाथ पांव, तो जिन भगवान की वाणी को बिल्कुल सामने रख के भूल जाओ सब। और फिर जब हाथ पांव चलाने की बारी आ जाए तो गुरु महाराज ने कह दिया मिथ्यात्मा मिथ्यादेव गुरु धर्म आदि सबसे व्यवहार से दूर, निश्चय से अंदर मिथ्या परिणति से शल्यों का निरोध करके भाई क्या करें, शुद्धम स्वरूपम तत्वार्थ साधम। जब हाथ पांव काम करने लगे, जब कर्म वर्ग की पर्याय अपने आप ही सामने से निकल जाए, खूब विकल्प और आकुलता चल के दुखी होके सब निकल जाए, तुम ज्ञाता दृष्टा का विचार करो, जिन भगवान की वाणी का विचार करो, और जैसे ही मौका मिले अपने हाथ पांव चलाने का, शुद्धम स्वरूपम तत्वार्थ साधम, तत्वार्थ की साधना में जुट जाओ। कर्म की प्रकृति कितनी देर रहेगी, दो दिन, चार दिन, दस दिन, पंद्रह दिन, वैसे तो घंटा दो घंटे में मंद हो जाती है, लेकिन तुम खींच लो तो ज़्यादा छः महीना, इससे ऊपर तो कोई है ही नहीं भैया। इस समय कुछ भी नहीं है इतनी आकुलता कि आपको कोई ऐसी बाहरी बाहर में उपसर्ग रूप पर कर्म प्रकृति नहीं है, लेकिन जीव अपने मन की कल्पनाओं की उपसर्ग रूप पर बढ़ती से इतना परेशान है कि अब बताए सर पे सिगड़ी जलेगी तो क्या करेगा, हम सहन कर लेंगे। अरे भगवान, जो मन की कल्पनाओं को अज्ञानता के दुख को सहन नहीं कर पा रहा, वो चींटी के चींटी काटने के दुख को तो सहन कर नहीं पाएगा, सिगड़ी जलने की तो बात दूर। जीव सहन नहीं करता भाई, सहन कर करके थक गए, <laughs> क्या सहन कर रहा हो ये तो बता।
सब सिर्फ समता भाव नहीं आ रहा, साक्षी भाव नहीं आ रहा, बस इसलिए आकुलता। या तो कर रहा हूँ या सह रहा हूँ, कर रहा हूँ तो भी कर्तत्पना और मैं भोग रहा हूँ तो भी कर्तत्पना। भैया कर नहीं रहा, हम तो कुछ नहीं कर रहा है, लेकिन हमें बेमतलब भोगना तो पड़ रहा है। भोग रहा हूँ तो भी कर्तत्पना, मेरी वजह से कोई भोग रहा है तो भी अपने में, अपने में कर्तत्पना, अपने में भोगतत्पना, अपने को मानना करता, अपने को करता मानना, दूसरे को करता मानना, सब निमित्त निमित्त खेल है ये। और जीव की पूरी चेतना यहीं उलझी हुई है। और भैया आज इस गाथा के बिल्कुल अंतिम चरण में गुरु महाराज कहते हुए जा रहे हैं, बिल्कुल ये गाथा के आखिरी शब्द समझो बस। भैया यदि मुक्त होना है, यदि निश्चय से यदि वास्तव में तत्वार्थ की साधना में निमग्न, निपुण होना है, जिन भगवान के वचनों को स्वीकार करके आत्म साधना के लिए ढलना है, मुक्ति के मार्ग को बिल्कुल निर्भय और निशंक होकर ग्रहण करना है, तो एक काम कर, शुद्धम स्वरूपम, शुद्ध स्वरूप के अलावा और किसी को स्थान ही मत दे। बिल्कुल आखिरी आखिरी में, बिल्कुल लास्ट में डंके की चोट के, के जा रहे हैं, बिल्कुल नगाड़ा बजा के जा रहे हैं सदगुरुदेव, धर्म का, चैतन्यमय सत्ता का, वीतराग ध्रुव स्वभाव का नगाड़ा, डंका बज रहा है, ये समझो। जिन भगवान के वचनों का बिल्कुल उद्घोष हो रहा है, बिल्कुल शंखनाद हो रहा है कि यदि वास्तव में मुक्त होना है, यदि वास्तव में तो ये सिद्ध होना है, शुद्ध होना है, अर्थात होना है मतलब पर्याय में भी वो अवस्थाएं व्यक्त करना है। पुरुषार्थ तो सब पर्याय में व्यक्त करने का, चाहे श्रद्धा हो चाहे ज्ञान या चारित्र, पर्याय में अवस्थाओं को व्यक्त करना है तो सिर्फ एक ही कार्य है बस तेरे लिए, शुद्धम स्वरूपम, शुद्ध स्वभाव को साधना, बस। इसके अलावा कोई भी तेरा कार्य नहीं है। और भाई कैसे साधे? अरे साधने में कुछ नहीं करना। जैसे कि भैया पौधा के, पौधा कैसे बड़ा होता है, एक छोटा सा अंकुरण, अंकुरण लगाओ आप, बीज डालो एक छोटा सा, वो बट, बट वृक्ष कैसे बनेगा भैया? बीज को भूमि में डाल दो और फिर उसका ख्याल रखो, सिंचाई दो, पानी दो, सिंचन करते रहो, उसका ख्याल रहे, उसका स्मरण बना रहे आपको, तो वो बीज अपने आप वृद्धिगत होता है। वृक्ष पौधा बनेगा, पौधे से वृक्ष बनेगा, बीज पौधा बनेगा, वृक्ष बनेगा। ये क्या है? ये अंकुरण की महिमा है। बस ऐसे ही, ऐसे ही जो श्रद्धा आपके हृदय में आई है, जो बहुमान आपके हृदय में आया है भैया, वो जो आपके हृदय में एक छोटा सा अंकुरण हुआ है, उस अंकुरण का ध्यान रखो, जिन भगवान के वचनों की अनुबोधना से, जिन भगवान गुरु महाराज की वचनों की श्रद्धा से, इन गाथाओं के मंथन से, जिन भगवान के वचनों के चिंतन से, जिन भगवान की वाणी के श्रवण से, उस बीजारोपण का बराबर ध्यान रखो, उसमें सिंचाई, उसमें ज्ञान अमृत की बिल्कुल लहर जान दो, उसकी सिंचाई नताई होन दो, अपने आप ही वो जो अंकुरण है वो पौधे रूप में विकसित हो जाएगा और वही पौधा बट वृक्ष रूप, केवल ज्ञान रूप प्रकाशित हो जाए। कुछ भी नहीं है मोक्ष मार्ग, कुछ भी नहीं है मोक्ष मार्ग, मात्र एक अनुबोधना है बस। और वह अनुबोधना किसी व्यक्ति की नहीं है, किसी निमित्त की नहीं है, किसी संयोग की नहीं है। वह अनुबोधना अनंत ज्ञानियों की है और जो एक बार में होती है, जो किसी निमित्त संयोग से नहीं होती। जो एक यदि किसी तीन काल में, तीन लोक में किसी एक ज्ञानी की अनुबोधना हो गई ना तो अनंत की हो गई। एक केवल ज्ञान अनंत ज्ञान स्वभाव की अनुबोधना हो गई ना तो अनंत की हो गई, फिर किसी की विराधना नहीं होती। यदि ज्ञान की अनुबोधना होती तो फिर किसी की विराधना नहीं होती। लेकिन जीव इसमें उलझा कि हमसे विराधना हो रही है, हमसे अनुबोधना हो रही है, हमसे निमित्तों में ही मान रहा है ना, निमित्तों से ही उलझा हुआ है। भाई ये सुलझने का उपाय शुद्ध शुद्ध स्वरूप है। तो इसलिए अंत में गुरु महाराज की ये गाथा बिल्कुल सत्य का उद्घोष कर रही है, तत्व की गर्जना कर रही है और एक बात भव जीवों को एक सत्य हृदय में स्थापित करते हुए जा रही है, एक सत्य का संकनाद करते हुए जा रही है कि हे भव जीवों, आगे की गाथाओं में प्रविष्ट होने का एक ही कुंजी है, एक ही मार्ग है। आगे की गाथाओं को आत्मसात करने के लिए एक ही उपाय है, क्या? कि शल्यों का करो निरोध, जिन भगवान की वाणी का करो अपने हृदय में आस्था। शल्यों का करो निरोध, चिंताओं का करो निरोध, आकुलता का करो निरोध, और जिन भगवान की वाणी का करो अस्थाप, जिन भगवान के वचनों का करो अस्थाप, और, और उन वचनों को चैतन्य रूप जानो। यदि नरक में भी जिन भगवान के वचन सुनने मिले तो आनंद की अनुभूति होती है। हम्म, तो तुम तो घर में बैठ के सुन रहे हो तो क्यों नहीं होगी? हम्म, क्योंकि वह सुनना चेतना को है ना, इसलिए। तो भगवान, तो जिन भगवान के वचनों को सुनो, उनको चैतन्य रूप सुनो, उनकी चैतन्य रूप आनंद की उनको अपने चित्त में स्वयं चिंतन रूप लो। कुबुद्धि से अपने दिमाग हटाओगे, समझ से अपना दिमाग हटाओगे, बुद्धि से अपना दिमाग हटाओगे और हृदय की समर्पणता में जाओगे, तुम्हें वो चेतन रूप ही दिखाई देंगे, ज्ञान रूप ही दिखाई देंगे। और इन जिन वचनों को अमृत के अंतर से आत्मसात करते हुए अपने सल्लों को, विकल्पों को तोड़ के मिथ्या देवादि गुरु धर्म सबसे दूर होके और एक काम करो बस, शुद्धम स्वरूपम तत्वार्थ साधन, न लेना न देना, ना कहीं उलझना, ना कहीं सुलझना, ना कहीं अकड़ना, ना कहीं किसी को पकड़ना, ना किसी को मानना, ना किसी को छोड़ना। सिर्फ एक काम करना है कि जो अनादि अनंत शुद्ध स्वरूप है बस वही मेरा स्वभाव है।
अपने दुख को मिटाओ, दुनिया के दुख को मिटाने की जिस, जिसने भी प्रयास किया वह अनंत काल तक दुखी बना रहा, उसका दुख आज तक नहीं मिटा। ये सूत्र लिख लो। अपने दुख को मिटाओ, अपनी आकुलता के कारण को मिटाओ, अपने अपने, अपनी अनंत पीड़ा को मिटाओ। जिस दिन तुम अपनी अनंत पीड़ा को, अपनी अज्ञानता को मिटाने में सामर्थ हो जाए, हो जाओगे, उस दिन दुनिया के दुख अपने आप ही मिट जाएँगे। और यदि तुम खुद दुखी बने रहे और दुनिया के दुख को मिटाने के लिए निकलोगे तो तुम तो कभी दुख किसी का मिटा नहीं पाओगे, बल्कि और अनंत दुखी हो जाओगे। सामने वाला तो अपने अज्ञान से दुखी होता है। इसलिए भैया, लाख दुखों की एक दवा है जिनुक्त वाणी। अनंत समस्याओं का एक समाधान है जिन भगवान के वचन। अनंत अनंत कल्पनाओं का एक अंत है, एक सत्य स्वभाव का सहकार। और आचार्य परमात्मा की वाणी का एक ही मूल उद्देश्य है कि भैया यदि आगे गहन तत्वार्थ की साधना में आपको प्रवेश करना है तो मूल मंत्र है शुद्धम स्वरूपम तत्वार्थ साधम। बस अपने तत्व को साधना, तत्व को आराधना और तत्व मात्र को ही देखना, जिसे सिर्फ ये मात्र पसंद है, तत्व मात्र, और कोई भी चीज पसंद ना हो, बस उसके लिए, हम्म, उसके लिए आगे की बात कहेंगे, जिसे निमित्त, संयोग, भाव, दशा कुछ भी पसंद ना हो, जिसे और कुछ भी पसंद हो ही ना, जिसका कोई और व्यवहार हो ही ना, जिसके व्यवहार के सारे संबंध खत्म ही कर चुका हो जो, उसके लिए अब बात करेंगे आगे माला जी में। भाई व्यवहार सब, व्यवहार मतलब संबंध खत्म हो गया, मतलब कुछ भी करो, हाँ सहज रहो बस। जिसके लिए व्यवहार बिल्कुल एक परिणमन मात्र है बस, कि व्यवहार एक परिणमन मात्र है और जो स्वयं हो रहा है, वहाँ कुछ जवाब नहीं देना, कुछ बोलना नहीं है, कुछ लड़ना नहीं है उससे, परिणमन से कुछ कहना नहीं है, बस वहाँ बिल्कुल सहज बहने देना, परिणमन में बिल्कुल कुछ नहीं करना, और एक परम पारिणामिक की बिल्कुल रटना लगाना है कि मैं परम पारिणामिक हूँ, परम पारिणामिक हूँ, परम पारिणामिक हूँ, परम पारिणामिक हूँ, शुद्ध स्वरूप है, शुद्ध स्वरूप है, शुद्ध स्वरूप है, तत्वार्थ साधम। जिन्हें यही देखना पसंद है, जिन्हें यही देखना रुचिकर है, जिन्हें यही मानना रुचिकर है, जिन्हें ये यही स्वीकार करना रुचिकर है, जो इस मात्र को आराधना चाहते हैं, जो इस मात्र में होना चाहते हैं, या जो इस मात्र में अपने आप को देखते हैं कि मैं यही मात्र हूँ, ऐसा स्वीकार करते हैं, उनके लिए सिर्फ एक ही आज्ञा है कि जब शुद्ध स्वरूप मात्र स्वीकार करते हो तो फिर तुम्हें कोई द्वंद्व कैसे हो रहा है? द्वंद्व हो रहा है इसका मतलब नहीं करते। हम्म। तो जिसे शुद्ध स्वरूप मात्र स्वीकार करना है उनके लिए एक आज्ञा है कि आप सिर्फ जिनुक्त वाणी के अलावा कोई चिंतन नहीं होगा।
यदि भाई मन इधर उधर भागेगा तो जिन भगवान के वचन जितनी देर भागेगा भागेगा, कब तक भागेगा? हर एक चीज़ की एक लिमिट है। कर्म धाराएँ जितनी बंधी उतनी निकलेंगी, उससे आगे निकल सकती। कल भी उदाहरण दिया था ना कि रील जितनी बंधी उतनी निकलेगी, उससे ऊपर नहीं निकल सकती। खिंच के उससे ऊपर निकलने की कोशिश करो, खिंच के टूट जाएगी, ख़त्म हो जाएगी। और जिस दिन टूट जाएगी उस दिन स्वयं ही तुम्हें अपना स्वभाव केवल ज्ञान में अनंत प्रकाश दिखने लगेगा। इसलिए बिल्कुल कर्मों की तरफ से निश्चिंत और आत्मा की तरफ के लिए जागरण, आत्मा के लिए जागरण, आत्मा के विश्वास के लिए लगन। यदि भैया ऐसी लगन लगे, ऐसी शुद्ध स्वभाव की आराधना करने की अंतर से बिल्कुल भावना दृढ़ हो, ऐसे सिद्धांत जिन भगवान के सिद्धांतों को चित्त में धारण करके जिन भगवान की वाणी का गहन श्रद्धान हो, तो भैया अपने आप ही आगे बढ़ने का जो अगला मार्ग आचार्य गुरुदेव जो अगली गाथा में विशेष तत्वार्थ की साधना के गुण है इसको कहेंगे, वो रहे समय आत्मसात होगा। इसलिए भैया निश्चिंत और निर्भय होके हमें अपने तत्व की निष्ठा को जगाना है, तत्व के विश्वास को भी बढ़ाना है और तत्व मात्र की भावना करना है। इन्हीं मंगल भावनाओं के साथ बोलिए आचार्य प्रवर सदगुरुवर तारण तरण मंडलाचार्य जी महाराज।